हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं निर्मला और मेरे किचन में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं बताने जा रही हूं आपको गुरूद्वारा प्रसाद के अंदर मिलने वाले आटे के हलवे की रेसिपी। ये aate ka halwa खाने में बहुत ही टेस्टी होता है। तो कुछ टिप्स और ट्रिक्स के साथ आप इस हलवे को बनाएं तो ये हलवा बहुत ही टेस्टी बनेगा। तो आप भी एक बार ज़रूर ट्राई करके देखें ये रेसिपी। तो इस हलवे को बनाने के लिए हमें क्या-क्या मेजरमेंट चाहिए देख लेते हैं। तो मैंने सारा मेजरमेंट इस बाउल से लिया है ताकि आपको बनाने में इसे बहुत आसानी हो। तो इस प्रसाद को बनाने के लिए मैं यहाँ पर ये एक कटोरी आटा ले रही हूँ। ये बारीक वाला आटा ही है, यानी जो नॉर्मल आटा हम यूज़ में करते हैं डेली रूटीन में, वही आटा हमें काम में लेना है। तो इस कटोरी से मेजर करके आप एक कटोरी आटा ले लें। सेम कटोरी से ही मेज़र करके ये तीन चौथाई कटोरी घी की लेंगे, साथ में तीन चौथाई कटोरी चीनी की लेंगे। चीनी आप अपने स्वाद अनुसार कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। सेम कटोरी से ही मेज़र करके हम ये चार कटोरी पानी की लेंगे। हलवे के अंदर पानी की बहुत इंपॉर्टेंस है, तो आप पानी ध्यान से लें ताकि हलवा है वो बहुत ही Perfect बने और अच्छा बने। तो चलिए हलवा बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले एक पैन ले लें। इस पैन के अंदर हम इस कटोरी से मेजर करके चार कटोरी पानी के डालेंगे। इस पानी को हम गर्म कर लेंगे। तो एक तरफ हम आटे को भून लेंगे और दूसरे तरफ हम पानी को भी गर्म कर लेंगे। पानी को गर्म कर लेने से रोस्ट किए हुए आटे का टेम्परेचर तुरंत डाउन नहीं होता है, क्योंकि यदि हमने इसमें ठंडा पानी डाला तो वो तुरंत ठंडा हो जाता है और टाइम लेता है। तो इससे हलवा सॉफ्ट और मुलायम भी बनता है गर्म पानी का यूज़ करने से, और जल्दी भी बन जाता है। दूसरी तरफ हम कढ़ाई ले लेंगे। अब इस कढ़ाई में घी डालेंगे और एक दो चम्मच घी का हम बचा लेंगे हलवे को ऊपर से गार्निश करने के लिए। घी गर्म हो चुका है। अब हम इसमें आटा डाल लेंगे और इस आटे को लो फ्लेम पर धीरे-धीरे भून लेंगे। ध्यान रखिए घी उतना होना चाहिए कि आपका आटा है वो पूरा अच्छे तरीके से गीला गीला सा हो जाए, इस तरह का हो जाए जो आप देख रहे हैं। तो इस तरह का आटा हमें तैयार करना है। इसी से हलवा है वो बहुत ही अच्छा बनता है। सेम ऐसा ही बनता है जैसे gurudwara प्रसाद में हमें हलवा मिलता है, क्योंकि उसमें खूब सारा घी डाला जाता है। अब जैसे जैसे हम इस आटे को रोस्ट करेंगे ये वापस ढीला पड़ने लगेगा, क्योंकि ये वापस सारा घी छोड़ने लगेगा। तो घी का और पानी का मेजरमेंट बहुत ज़रूरी है हलवे के अंदर। यदि वो Perfect है तो हलवा भी बहुत ही Perfect बनता है। ये बहुत ही सॉफ्ट बनता है जो आपके मुंह में जाते ही मेल्ट हो जाता है। तो इस तरह का Perfect हलवा बनाने के लिए आप पूरे स्टेप को अच्छे से देखें। अब देखिए धीरे धीरे जैसे जैसे हम रोस्ट कर रहे हैं आटे को, ये ढीला पड़ने लग गया है और आपको इसके अंदर घी दिखाई देने लगा होगा। तो जैसे जैसे आटे को हम घी में रोस्ट करेंगे ये घी छोड़ने लगेगा और ये कलर में काफ़ी चेंज हो जाएगा। साथ ही इसमें बहुत अच्छा अरोमा आने लगता है। अब हम इसमें पानी डाल देंगे।
तो आप पानी सावधानी से डालें क्योंकि पानी डालते समय हलवा है वो बहुत ही उछलता है। और पानी डालने के बाद इसे लगातार इस तरह चलाते रहें ताकि इसमें कोई भी लम्प्स ना पड़े। वैसे तो क्योंकि हमने घी पूरा अच्छे तरीके से डाला है तो गुठलियाँ पड़ने का कोई चांस नहीं होता है, क्योंकि हलवे में गुठलियाँ तभी पड़ती हैं जब उसमें घी की कमी होती है और आटा अच्छे तरीके से रोस्ट नहीं हुआ होता है। आप देख रहे होंगे कि हलवा कितना मुलायम सा हो गया है और ये कितना चिकना लग रहा है देखने के अंदर। तो हम इसे लगातार ऐसे ही चलाते रहेंगे ताकि आटा बहुत अच्छे तरीके से पानी को ऑब्जर्व कर ले। इससे हलवा बहुत ही नरम और मुलायम बनता है। अब इसके अंदर चीनी डाल लेंगे और चीनी डालने के बाद भी इसे लगातार चलाते रहेंगे। चीनी डालने के बाद हलवा एक बार फिर से पतला हो जाएगा, यानी ढीला पड़ जाएगा, क्योंकि चीनी पानी छोड़ती है। तो इसे भी हम लगातार चलाते रहेंगे और जब तक चीनी का पानी पूरा ख़त्म नहीं होता है इसे इसी तरह पका लेंगे। तो चीनी का पानी भी अच्छे तरीके से अब्जॉर्ब हो चुका है और हलवे ने पूरा पैन छोड़ना शुरू कर दिया है। आप देख रहे होंगे कढ़ाई में चारों तरफ घी दिखाई दे रहा है और ये बिल्कुल भी चिपक नहीं रहा है। तो अब इसे एक बाउल में सर्व कर लेते हैं। तो हलवे को एक बड़े बाउल में निकाल लेते हैं। अब इसे थोड़ा सेट कर देते हैं और अब जो घी हमने बचा के रखा था वो इस पर ऊपर से गार्निश कर लेंगे। आप चाहें तो इसमें ड्राई फ्रूट्स भी डाल सकते हैं, लेकिन ये हलवा ऐसे ही खाने में बहुत ही अच्छा लगता है। बहुत ही अच्छा हलवा बनके तैयार हुआ है। ये बहुत ही नरम होता है खाने के अंदर। जैसे ही आप इस हलवे को खाते हैं ये आपके मुंह में मेल्ट हो जाता है और बहुत ही अच्छा टेस्ट देता है। तो आप भी इस तरीके से हलवा बनाकर देखें, हलवा बहुत ही अच्छा बनेगा। तो मैं रिक्वेस्ट करती हूँ आप एक बार ज़रूर ट्राई करके देखें ये रेसिपी। मुझे उम्मीद है आपको ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी। यदि ये रेसिपी आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक करें और अपने सुझाव मेरे साथ ज़रूर शेयर करें। आपका ये वीडियो देखने के लिए बहुत धन्यवाद। यदि ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें।